बंद हो जाएगा क्लास, जब तक मैं हूं तब तक ये बैच चलेगा। पूरा सिलेबस ए टू जेड खत्म कराऊंगा फ्री ऑफ कॉस्ट। ये मेरे वर्ड है, ये जुबान है मेरी आप लोगों से। हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है एडमिशन ऑफ ए पार्टनर आपने अभी तक अच्छे से कर लिया होगा। आज हम लोग एडमिशन ऑफ ए पार्टनर में एक टॉपिक पढ़ने वाले हैं पार्ट नंबर सिक्स के अंदर, जिसका नाम है Revaluation Account. वीडियो एंड तक देखना। Revaluation Account वही है जो आपने पहले भी पढ़ रखा है, तो आपको कोई दिक्कत आने वाली नहीं है। स्टिल अपनी नोटबुक निकाल के रखना, मैं आपको Revaluation Account फिर से समझाऊंगा, उसकी एंट्री समझाऊंगा, फिर क्लास हम अच्छे अच्छे बड़े बड़े दो क्वेश्चंस को देखेंगे जिसमें रिवैल्यूएशन का सारे के सारे पॉइंट्स हम वहाँ पे कवर कर रहे होंगे। तो स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए part number six, admission of a partner. Revaluation account. थोड़ा सा बता दूं क्लास में आपको, Revaluation Account वो अकाउंट है क्लास जिसका जो नेचर है ना वो नॉमिनल अकाउंट है, ध्यान रखना, क्योंकि नेचर नॉमिनल अकाउंट है तो डेबिट साइड आता है एक्सपेंस एंड लॉसेस। आपने पढ़ा होगा ना, debit all expense and losses, credit all income and gain, वही है। तो एक्सपेंस एंड लॉसेस जो है हम लोग डेबिट साइड लिखते हैं, इनकम एंड गेन जो भी है हम लोग उसको लिखते हैं क्रेडिट साइड। तो ये Revaluation Account का नेचर हो गया, आपको मैंने फॉर्मेट भी समझा रखा है, अभी मैं फिर से कराऊंगा। बाकी इसका एक और नाम होता है और उसका नाम होता है profit and loss adjustment account. कई जगह लिखा रहता है prepare profit and loss adjustment account, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, Revaluation Account. पता चले एग्जामिनेशन में आ जाए और आप सोचोगे सर ये क्या है, हमें तो टीचर ने पढ़ाया ही नहीं था, तो उसी का नाम है profit and loss adjustment account. अब चलते हैं इसके फॉर्मेट पे। ये एक लेजर फॉर्मेट होता है, क्रेडिट साइड और डेबिट साइड, यहाँ पे पर्टिकुलर्स है, अमाउंट है। Revaluation Account में जब भी तुम्हें फायदा होगा क्रेडिट, जब भी घाटा होगा डेबिट, जब भी तुम्हें नुकसान होगा तुम उसे डेबिट साइड रिकॉर्ड करोगे, और जब भी तुम्हें फायदा होगा तुम उसे क्रेडिट साइड रिकॉर्ड करोगे। Debit all expense and losses, credit all income and gain. तो डेबिट साइड हम लोग क्लास सारे के सारे नुकसान, जितना भी नुकसान होगा उसको हम लोग डेबिट साइड रिकॉर्ड करेंगे, जो भी घाटा जो भी नुकसान है। तो घाटा क्या होगा, to increase in value of liability. अगर हमारी लाइबिलिटीज बढ़ जाएं, क्रेडिटर्स हो गया, बिल्स पेबल हो गया, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस हो गया, ये लाइबिलिटीज हैं। तो अगर हमारी लाइबिलिटी बढ़ेगी तो वो क्लास क्रेडिट साइड आएगा, ध्यान रखना। अगर हमारी जो लाइबिलिटी है, कर्जदार है, अगर वो बढ़ जाते हैं तो वो क्लास आएगा क्रेडिट साइड। और अगर हमारी लाइबिलिटी घट जाए, अगर हमारे कर्जदार घट जाते हैं ना, तो ये हमारा फायदा हो गया, ठीक है, बाई डिक्रीज इन लाइबिलिटीज। तो लाइबिलिटी यानी कर्जा अगर बढ़ेगा तो घाटा नुकसान डेबिट साइड, जितनी भी लाइबिलिटी बढ़ रही है, ठीक है। और अगर ये लाइबिलिटी घट गया तो फायदा क्रेडिट, ठीक है। अगर मैं एसेट की बात करूं, घाटा कब होगा, डिक्रीज इन एसेट्स, अगर क्लास हमारी एसेट्स कम हो जाती हैं, land, building, plant, machinery, stock, debtor, इन सब की वैल्यू अगर कम हो जाती है तो ये नुकसान है, घाटा है, ये किस साइड रिकॉर्ड होगा? डेबिट साइड। लेकिन अगर एसेट्स की वैल्यू बढ़ जाए बाई इंक्रीज इन एसेट्स, अगर एसेट्स की वैल्यू बढ़ जाएगी तो ये फायदा है क्लास, कहाँ रिकॉर्ड करोगे? क्रेडिट साइड, ठीक है। तो लायबिलिटी अगर बढ़ती है तो घाटा, लायबिलिटी घटेगा तो फायदा, असेट बढ़ेगा तो फायदा, है ना भाई। प्रॉपर्टी की वैल्यू बढ़ेगी, बिल्डिंग, मशीन, फर्नीचर, तो फायदा है, और घटेगा तो क्या है क्लास? नुकसान है। ओके, अच्छा, इसके अलावा अगर कोई अनरिकॉर्डेड एसेट है, बाई अनरिकॉर्डेड एसेट, ऐसी कोई एसेट जो आपने पहले रिकॉर्ड नहीं की थी वो अनरिकॉर्डेड एसेट है, तो आप यहाँ रिकॉर्ड करोगे। और अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी अगर है, कोई भी अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी, ऐसा कर्जा जो आपने किसी से उधार लिया था लेकिन आप उसको लिखना भूल गए, वो अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी है, तो वो कहाँ रिकॉर्ड करोगे? डेबिट। आपने पहले रिकॉर्ड नहीं किया था बट लेकिन वो आपकी लाइबिलिटी है, आप भूल चुके थे, तो अब याद आएगा तो झटका लगेगा, नुकसान होगा, डेबिट, अनरिकॉर्डेड एसेट क्रेडिट, ठीक है। तो अब इसके आप टोटल कर लो, बस इतना ही आता है इसमें और कुछ नहीं। जब भी तुम्हें लगे ना कि फ़ायदा हो रहा है, तुम सीधे सीधे क्लास जब भी तुम्हें लगे फ़ायदा हो रहा है तुम यहाँ पे क्रेडिट साइड दिखा देना, जब भी लगे नुकसान हो रहा है डेबिट साइड दिखा देना, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पे जो भी बचता है बैलेंस उसको हम लिखते हैं to revaluation gain transfer to, अगर फिक्स मेथड है तो करंट, अदरवाइज कैपिटल, कुछ नहीं लिखा तो capital, current account of A B C. ध्यान रखना एडमिशन में ए और बी जनरली होते हैं पार्टनर, तो ओल्ड रेशियो में रीवैल्यूएशन का जो भी गेन है या जो भी लॉस है वो पुराने पार्टनर्स में पुरानी रेशियो में बढ़ जाता है, ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में, ठीक है। अगर लॉस है तो यहाँ पे आएगा by revaluation loss transfer to capital या current account in A B, ठीक है, current account of A B, और ये भी किस रेशियो में बटेगा? ओल्ड रेशियो में। रीवैल्यूएशन का गेन लॉस जो भी है वो ओल्ड रेशियो में बढ़ जाता है ओल्ड पार्टनर्स में। अच्छा एक बात और, मैंने आपको जितने भी चैप्टर्स अभी तक कराए, लाइक आपको फंडामेंटल कराया, गुडविल कराया, चेंज इन पे कराया, एडमिशन कराया, इनके जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी साथ साथ बनाते चलो। तुम्हारे ट्वेल्थ बोर्ड में बीस नंबर के एमसीक्यू आने वाले हैं आउट ऑफ एट्टी, और साथ में सीयूईटी पूरा का पूरा एमसीक्यू बेस्ड है, और एमसीक्यू को साथ साथ बनाते चलो, और जितने भी मैक्सिमम क्वेश्चन तुम्हें मिल रहे हैं वो तुम अभी से बनाते चलो अच्छे से, ताकि तुम्हें बाद में दिक्कत ना आए। मैंने आपको अपनी बुक रेकमेंड की थी, जो बुक क्लास मैंने स्पेशली आप लोगों के लिए बनाई है, उस बुक में अगर आप देखोगे ना, ये बुक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूंगा, आज ही से बाय जरूर कर लेना। ये क्वेश्चन बैंक है कंप्लीट अकाउंटेंसी की, मतलब इससे बाहर कुछ भी नहीं आएगा, सारा कर लोगे ना, हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड है।
इसमें आप पेज नंबर 105 पे देखोगे ना, इसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दे रखे हैं लाइन बाय लाइन, है ना। इन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी एमसीक्यू को जरूर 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 बना लेना। इसमें सैंपल पेपर के प्रीवियस ईयर के जितने भी एमसीक्यू बन सकते हैं मैक्स टू मैक्स वो आप बना लोगे आराम से। मैंने आपको पढ़ा रखा है, आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो डेफिनेटली इन सभी क्वेश्चंस को बनाना है एट एनी कॉस्ट। बहुत प्यारे क्वेश्चंस हैं और मतलब कंक्लूसिव है, इससे बाहर कुछ नहीं, ठीक है। तो ये फॉर्मेट हो गया, ये हो गया सारा घाटा नुकसान, ये फायदा यानी कि क्रेडिट। आपको क्वेश्चन पढ़ के बस इतना समझना है कि घाटा हो रहा है या फायदा हो रहा है। घाटा हो रहा है तो डेबिट साइड लिख दो, फायदा हो रहा है तो क्रेडिट साइड लिख दो, बस इतना। और जितना घाटा हो रहा है, जितना फायदा हो रहा है उतना ही लिखना है। लाइक 1 लाख की मशीन बढ़कर 1,25,000 की हो गई तो 25,000 का ही फायदा है। 1 लाख की फर्नीचर घट के 80,000 की हो गई तो 20,000 का घाटा है, यहाँ 20,000 घाटा यहाँ रिकॉर्ड करोगे फर्नीचर के नाम से, ठीक है। चलो तो अब हम चलते हैं क्लास। अब हमने टॉपिक समझ लिया, हमने पहले भी चीज़ कर रखी थी। अब एक क्वेश्चन है उसको बनाते हैं, इसके थ्रू हम हर एक पॉइंट्स को कवर करेंगे। फटाफट जरा आप एक फॉर्मेट बना लो Revaluation Account का। Revaluation Account का एक फॉर्मेट बनाओ और इसमें आपको बोला है जनरल एंट्रीज। भले ही इसमें एंट्री मांगा है, लेकिन मैं तुम्हें पहले अकाउंट बनाना सिखाऊंगा और अकाउंट से ही जर्नल एंट्री सिखाऊंगा। मैं तुम्हें अलग से लर्न करने के लिए नहीं दूंगा कि यार ऐसा होता है तो ये एंट्री होती है, ऐसा होता है तो ये एंट्री होती है, आपको दिक्कत होगी। तो आप अकाउंट समझ लो, उसी से एंट्री बन जाएगा। 99% केसेस में क्लास रिवैल्यूएशन का अकाउंट ही आता है। पढ़ते हैं क्या है। At the time of admission of partner Suresh, uh, Suresh के एडमिशन पे a certain liability of Ramesh and Naresh were revalued as follow. तो रमेश और नरेश दो पार्टनर्स हैं, इनकी रेशियो के बारे में क्वेश्चन ने कहीं नहीं बोला। तो जब ओल्ड पार्टनर्स की रेशियो के बारे में कुछ भी नहीं बोला होता है तो हम ऐसा मानते हैं ओल्ड रेशियो इक्वल है। तो रमेश और नरेश की दोनों की जो रेशियो है वो इक्वल है। सुरेश को एडमिट किया है कितने के लिए क्लास, हमें नहीं पता कितने के लिए एडमिट किया है हम, बट हमें पता है रिवैल्यूएशन का गेन और लॉस जो है वो ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में बढ़ जाता है। तो पुराने पार्टनर्स कौन कौन है, रमेश और नरेश। ओल्ड रेशियो क्योंकि गिवन नहीं है तो मैं ओल्ड रेशियो को इक्वल ही मानूंगा। ओके, आगे लिखा है a provision for doubtful debts 10% was made on debtors. भाई देखो, जिन लोगों को उधार बेचा दे आर कॉल्ड डेटर्स, उनको आपने उधार बेचा लेकिन वो कितने के हैं, 50,000 के। आपको डाउट लग रहा है कि 10% पैसा डूब जाएगा, तो अगर 50,000 रुपये आपने उधार, 50,000 के डेटर्स हैं, आपको लग रहा है 10% डूब जाएगा, तो 50,000 का जो 10% होता है वो कितना होता है क्लास, 5,000। यानी कि 5,000 रुपये जो है क्लास वो आपके डूब जाएंगे, 5,000 रुपये आपके बैड डेट हो गए। आपको लग रहा है डूब जाएगा तो नुकसान नहीं है, तो डेबिट साइड रिकॉर्ड होगा। आप बनाओ Revaluation Account, यहाँ लिखो to provision for doubtful debts, जो कि दस परसेंट है, पचास हज़ार का दस परसेंट कितना बन गया, पाँच हज़ार। आपने पचास हज़ार के डेटर्स हैं आपके और आपको लग रहा है कि दस परसेंट डूब जाएगा, जो कि टेन थाउजेंड और सॉरी टेन परसेंट बनेगा फाइव थाउजेंड फिफ्टी थाउजेंड का, ठीक है। तो नुकसान है डेबिट साइड। दूसरा, creditors return back by five thousand, creditors पाँच हज़ार से कम हो गया तो फायदा, अगर क्रेडिटर्स कम हो जाए पाँच हज़ार से तो ये फायदा हो गया भाई, कर्जदार है ना क्रेडिटर्स, अगर वो कम हो गया तो फायदा, क्रेडिटर्स आपके कम हो गए, creditors were return back. Building was appreciated by twenty percent, building twenty percent से बढ़ गया तो बिल्डिंग है दो लाख, दो लाख का ट्वेंटी परसेंट बनता है चालीस हज़ार, फायदा हो गया। देखो चालीस हज़ार बाय बिल्डिंग, बिल्डिंग जो है वो ट्वेंटी परसेंट से बढ़ गया, मतलब दो लाख का ट्वेंटी परसेंट कितना बनता है, चालीस हज़ार, फोर्टी थाउजेंड। आगे लिखा है अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट्स और वैल्यूड एट फिफ्टी थाउजेंड, फिफ्टीन थाउजेंड, मतलब कोई इन्वेस्टमेंट रही, अच्छा इन्होंने कहीं भी नहीं बोला इन्वेस्टमेंट कितने की है क्या, बस इन्होंने बोला कि अनरिकॉर्डेड एसेट है। आप सबको पता है अनरिकॉर्डेड एसेट रीवैल्यूएशन में क्रेडिट साइड आता है, फायदा हो गया पंद्रह हज़ार। मतलब आपके पास एक इन्वेस्टमेंट थी पंद्रह हज़ार की, आप भूले बैठे थे, अब आपको पता चल गया तो कितनी खुशी होगी ना कि अच्छा यार मेरे पास तो ये भी है, मैं तो भूल ही गया था मेरे पास तो ये भी है। तो अनरिकॉर्डेड इन्वेस्टमेंट लिखो पंद्रह हज़ार। Next, a provision of two thousand was made for outstanding bill of repairs. आपने कुछ रिपेयर कराया होगा, उसका बिल अभी तक नहीं भरा, वो आउटस्टैंडिंग बिल ऑफ रिपेयर्स है, तो ये घाटा है ना, नुकसान है, लाइबिलिटी है। अब भी आउटस्टैंडिंग बिल क्या होता है, लाइबिलिटी होता है ना, outstanding expense, outstanding bill of repairs. Next, unrecorded liability to supplier, तीन हजार रुपए सप्लायर को देने, जो आपको माल सप्लाई करता है उसको देने, ये भी नुकसान है। भाई अनरिकॉर्डेड असेट फायदा है, अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी नुकसान है। <clears throat> To unrecorded liability, to unrecorded liability, ठीक है। तो ये हो गया क्लास सारा का सारा फायदा, ये हो गया क्लास सारा का सारा घाटा या नुकसान। अब हम इसको क्लास करेंगे टोटल, अब हम इसको टोटल करेंगे। कौन सी साइड बड़ी है पहले ये पता लगाओ। तो मुझे ये साइड बड़ी लग रही है, यानी कि फ़ायदा जो है वो ज़्यादा हुआ है, ठीक है। चालीस पचास साठ, तो साठ हज़ार का फ़ायदा। अब इसमें से माइनस करोगे जो नुकसान हुआ था आपका, पाँच छः सात तीन दस, तो पचास हज़ार रुपये का गेन आ गया। इसको लिखेंगे to revaluation gain transfer to capital account of, कौन कौन पार्टनर्स थे, रमेश और नरेश, रमेश एंड नरेश, वन रेशियो वन है। रमेश पच्चीस हज़ार, नरेश। ध्यान रखना ओल्ड पार्टनर्स में ओल्ड रेशियो में रीवैल्यूएशन का जो भी गेन या जो भी लॉस आएगा वो पुराने पार्टनर्स में पुरानी रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा। ओके, तो ये हो गया क्लास आपका Revaluation Account इस क्वेश्चन का। अब किसी भी क्वेश्चन का आप Revaluation Account बनाते हो, मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि रिवैल्यूएशन की तीन एंट्रीज आपको पास करनी है। रिवैल्यूएशन की तीन जर्नल एंट्री तुम लोगों को पास करनी है हमेशा, तीन एंट्री। पहली एंट्री जो होती है वो होती है क्रेडिट साइड की जितनी भी आइटम है उसकी इकट्ठे, <clears throat> ध्यान सुनो हर क्वेश्चन में सेम चीज होगी। दूसरी एंट्री डेबिट साइड के सारे आइटम की। तीसरी एंट्री गेन या लॉस की, अगर गेन है तो गेन की, लॉस है तो लॉस की। ये तीन एंट्री। सबसे पहले इसकी एंट्री को जो बाई वाली चीज है उसको पहले लिखेंगे, creditors debit, building debit, investment debit, to revaluation. Her question में यहाँ जो भी होगा उसको आप डेबिट करोगे to revaluation. Creditors building investment आप एंट्री पास करोगे, creditors account debit, building account debit, investments account debit. और एक बार तुम फिर से बनाना इस क्वेश्चन को, टू Revaluation Account <clears throat> कितना था, सिक्सटी थाउजेंड, ये था पंद्रह हजार, बिल्डिंग चालीस हजार, क्रेडिटर्स पाँच हजार, यही था ना, पाँच चालीस पंद्रह, ठीक है, लिख लो। बीइंग एसेट्स एंड लायबिलिटीज, सब में ये कर देना रिवैल्यूड, खत्म बात। एसेट लायबिलिटी आपने क्या कर दिया, अगर आप अलग-अलग करके एक एक आइटम को लिखना चाहते हो तो भी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है और सही भी है, वो टाइम ज़्यादा लगेगा बस। पहले एंट्री होगी क्रेडिटर टू रिवैल्यूएशन पाँच हज़ार पाँच हज़ार, दूसरी एंट्री होगी बिल्डिंग टू रिवैल्यूएशन चालीस हज़ार चालीस हज़ार, फोर्टी थाउजेंड फोर्टी थाउजेंड, तीसरी entry investment to revaluation fifteen thousand fifteen thousand. <clears throat> तो ये है सीन इसका। तो अलग-अलग करना चाहो अलग-अलग कर लो, एक साथ करना चाहो एक साथ कर लो, मर्जी आपकी है, दोनों ही केसेस में क्लास ये बिल्कुल सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट, अब इसके बाद देखते हैं दूसरा, ये तो सब हो गया। आ, एंट्री डेबिट साइड की entry, revaluation account debit to PFDD, to outstanding bill of repair, to unrecorded liability. तो revaluation account debit, revaluation account debit दस हज़ार से, to provision for doubtful debt, to outstanding bill of repairs, to अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटीज, ठीक है। <clears throat> तो ये हो गया पाँच हज़ार का, और दो तीन, two thousand, three thousand, same being asset and liability revalued. तीसरी एंट्री होगी गेन या लॉस की। तो जो गेन की एंट्री है उसकी एंट्री क्या करोगे, revaluation to Ramesh to Naresh. Loss होता रमेश डेबिट नरेश डेबिट, जैसे सबको डेबिट कर करके आ रहे हैं, टू रिवैल्यूएशन, समझ रहे हो बात को। तो ये क्या है, गेन है, तो Ramesh debit Naresh debit to revaluation, entry होगी <clears throat> Ramesh debit Naresh debit to revaluation account, ठीक है। तो कितना लॉस है क्लास, fifty thousand, twenty five thousand, twenty five thousand. Being narration लिखो, बीइंग रिवैल्यूएशन गेन, क्लास उल्टा कर दिया क्या, रिवैल्यूएशन डेबिट होगा ना, revaluation debit, revaluation account, revaluation account, revaluation gain credit. Class revaluation होगा debit to Ramesh to Naresh, भाई ये गेन है, अगर आप देखो ना ये रहा <clears throat> टू टू करके लिखा हुआ है, टू रिवैल्यूएशन टू, लॉस होता तो कैपिटल डेबिट, आपने पढ़ा ही है पहले भी ना, कैपिटल क्रेडिट हो रहा है मतलब बढ़ रहा है, प्रॉफिट में कैपिटल क्रेडिट होता है, लॉस में कैपिटल डेबिट होता है, ये प्रॉफिट है, रिवैल्यूएशन गेन है, यहाँ कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होगा, कैपिटल बैलेंस बढ़ेगा रमेश का और नरेश का, ये fifty thousand. Being revaluation gain credited to partners capital account. ये होगी तीन एंट्री revaluation Account की। आई होप आपको revaluation Account अब और क्लियर हो गया। वैसे आपने इसको क्लियर किया ही होगा change in profit sharing ratio वाले चैप्टर में, बट अब ये और अच्छे से आपका क्लियर हो गया। अब चलते हैं एक और क्वेश्चन पे, उसको भी बनाते हैं और उसकी भी जनरल एंट्री अच्छे से पास करते हैं। थोड़ा सा बड़ा क्वेश्चन है वो, तो ध्यान से अच्छे से समझना। ये फॉर्मेट हमने ऑलरेडी बना लिया है, डेबिट क्रेडिट, हम पूरा पूरा क्वेश्चन बनाएंगे फिर इसकी एंट्री पास करेंगे, ठीक है। आओ twenty two, at the time of admission of C, C एक नया पार्टनर है, एसेट लायबिलिटी ऑफ ए और बी, ए बी की रेशियो थ्री रेशियो टू दे रखी है, तो आपको पता है रीवैल्यूएशन का जो भी गेन या जो भी लॉस आएगा वो थ्री रेशियो टू में बटेगा। एक सवाल क्लास एक बच्चे ने पूछा था चेंज इन पी एस आर, मुझे याद आया कि सर चे-, अ, क्या कभी रिवैल्यूएशन गेन और लॉस नील आ सकता है या फिर कोई गेन के कोई लॉस कुछ भी नहीं? हाँ आ सकता है कि दोनों तरफ से कोई गेन कोई लॉस नहीं। सर क्या कोई ऐसा ट्रांजैक्शन हो सकता है जो हम रिवैल्यूएशन में लिखेंगे ही नहीं? तो हाँ हो सकता है जो रिवैल्यूएशन में लिखेंगे ही नहीं, वो धीरे धीरे आगे समय आएगा, मैं सारी चीज़ें बताऊंगा और बिफोर एग्जाम उन सबका कोलाज बना के दूंगा, रिवीजन भी कराऊंगा, so don't worry about it. सबसे पहला, मशीनरी दस हज़ार से कम हो गया, बिल्डिंग बढ़ गया तीस हज़ार से, <clears throat> तो मशीन कम हो गया दस हज़ार से तो नुकसान हो गया ना। देखो टू मशीनरी, मशीनरी कम हो गया दस हज़ार से तो नुकसान हो गया, और बिल्डिंग बढ़ गया तो फायदा हो गया, तो फायदा क्रेडिट है ना बाई बिल्डिंग अकाउंट। <clears throat> तो मशीन कम हुआ दस हज़ार से, बिल्डिंग बढ़ा है तीस हज़ार से, बिल्डिंग बढ़ा है तीस हज़ार से, मशीन कम हो गया दस हज़ार से और बिल्डिंग बढ़ गया तीस हज़ार से। पहला तो ये क्लियर हो गया, ठीक है। अब आते हैं दूसरा, outstanding bill of repairs amounts to छः सौ, outstanding bill of repairs amounts to छः सौ, to outstanding bill of repairs, ये वही है सेम जो पिछले हमने क्वेश्चन में देखा था, जो आउटस्टैंडिंग बिल ऑफ रिपेयर्स आपने रिपेयर कराया था उसका बिल नहीं भरा अभी तक, तो वो छः सौ रुपये का लाइबिलिटी है, वो छः सौ रुपये का नुकसान है। A provision can be created, sorry, provision created doubtful debt 5% rate, same to same पिछले क्वेश्चन जैसा है, पचास हज़ार का पाँच परसेंट का प्रोविजन बन गया, यानी डाउट है, तो to provision for doubtful debts जो कि है पचास हज़ार का टेन परसेंट, कितना बने क्लास, टेन परसेंट है, पचास हज़ार का फाइव परसेंट है ना, हाँ तभी तो पचास हज़ार का टेन नहीं है फाइव है, फाइव परसेंट, ट्वेंटी फाइव हंड्रेड। तो आपने किसी को उधार दिया लेकिन आपको लग रहा है पैसे डूब जाएंगे, भले ही डूबे चाहे ना डूबे, प्रूडेंस कॉन्सेप्ट कहता है अगर आपको लग रहा है आज डूब जाएंगे, डाउट है, तो उसको बुक कर लो कि डूब गए, मैंने मान लिया डूब गए पच्चीस सौ, बाद में जब मिलेगा तो ब-, तब हम लोग उसको एसेट बुक कर देंगे, तब क्रेडिट साइड दिखा देंगे, फिलहाल डूब गए। बहुत अच्छा पॉइंट है, ध्यान समझना। फर्नीचर था पचास हज़ार का, रिड्यूस बाई फोर्टी परसेंट, फर्नीचर चालीस परसेंट से कम हो गया, डायरेक्टली फोर्टी परसेंट का लॉस हो गया, तो यह है पचास हज़ार का चालीस परसेंट, कितना बनेगा क्लास यहाँ पे, पचास हज़ार का चालीस परसेंट बीस हज़ार, फर्नीचर सीधा बीस हज़ार से कम हो गया, नुकसान हो गया। पचास हज़ार का फर्नीचर था, बीस हज़ार से कम हो गया है, ठीक है। नेक्स्ट है कंप्यूटर। कंप्यूटर था चालीस हज़ार का, रिड्यूस टू फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट तक कम हो गया है, फोर्टी परसेंट तक, तो चालीस हज़ार का फोर्टी परसेंट मत निकालना, सिक्सटी परसेंट निकालना। कोई चीज़ सौ की थी, चालीस से कम हो गया तो सीधे चालीस का नुकसान है ना। लेकिन कोई चीज़ यहाँ पे लिखा है कि चालीस हज़ार की थी, घट गया चालीस तक, तो सौ था, घटते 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 चालीस रह गया, तो घटा कितना, सिक्सटी। सौ की चीज़ आज चालीस ही रह गई, तो घटा कितना, सिक्सटी परसेंट। तो टू और बाई का फर्क बहुत ज़रूरी है, ध्यान रखना। रिड्यूस बाई, रिड्यूस टू, दोनों में अंतर है। तो ये लिखा है class reduce by forty percent, reduce to forty percent, तो फोर्टी परसेंट तक घट गया है, फोर्टी परसेंट तक, तो यानी कि सिक्सटी परसेंट से घट गया, चालीस हज़ार, फोर्टी थाउजेंड का सिक्सटी परसेंट, ट्वेंटी फोर थाउजेंड का ये नुकसान हो गया, ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। <clears throat> क्या चीज़ थी क्लास, कंप्यूटर, कंप्यूटर, ओके। तो कंप्यूटर जो है वो चौबीस हज़ार से कम हो गया है, कंप्यूटर चौबीस हज़ार से कम हुआ और फर्नीचर बीस हज़ार से। तो टू का मतलब आपको डिफरेंस कैलकुलेट करना पड़ेगा, बाई का मतलब सीधा उतने से ही नुकसान हो गया, उतने से ही फायदा हो गया, बाई और टू का फर्क है, ठीक है, ध्यान रखना। अगला insurance premium carry forward for next year. आपने इंश्योरेंस प्रीमियम भरा था, नेक्स्ट ईयर के लिए कैरी फॉरवर्ड हो गया जो कि दो हज़ार है, ठीक है। इंश्योरेंस प्रीमियम, इंश्योरेंस प्रीमियम कितना है क्लास, दो हज़ार रुपये, carry forward for next year दो हज़ार रुपये, ओके। अगला है revaluation expense amounts to छः सौ पेड बाई ए। देखो होता क्या है, असेट और लायबिलिटी की ना दोबारा वैल्यूएशन कराने में कुछ खर्चा आता है, पैसा लगता है, इंजीनियर को बुलाना है, वैल्यूअर को बुलाना है, चाय पानी नाश्ता कराना है, अ, अ, इश्तेहार देना है, खर्चा आता है। उस खर्चे को ए ने पे किया, बट है तो बिजनेस के लिए घाटा ही ना, नुकसान ही। टू ए ब्रैकेट में लिखो री वैल्यूएशन एक्सपेंस। इस रीवैल्यूएशन एक्सपेंस को ए ने फिलहाल के लिए पे कर दिया है, फिलहाल के लिए ए ने पे कर दिया, ए बाद में उसका हिसाब किताब भी करेगा, ठीक है। तो revaluation expense paid by A, खर्चा है, घाटा है, नुकसान है, नुकसान है। Stock found under valued by ten, बहुत इंपॉर्टेंट है, सारे बच्चे अच्छे से देखो। स्टॉक पाया गया कम दस परसेंट से, बैलेंस शीट में स्टॉक अपीयर है अट्ठारह हजार, तो ये जो बैलेंस शीट में अट्ठारह हजार है ये दस परसेंट कम है। किसी भी चीज़ की असली वैल्यू हंड्रेड परसेंट होता है, पूरा मतलब हंड्रेड परसेंट, मेरे पूरे नंबर आए हैं मतलब मेरे हंड्रेड परसेंट आए हैं, लेकिन यहाँ पे मैंने दस परसेंट कम दिखा रखा है, मतलब ये जो दिखाया हुआ है वो नाइन्टी परसेंट है। अगर ये कहता बीस परसेंट से कम दिखाया है तो मैं अस्सी परसेंट मानता इस फिगर को, तीस परसेंट से कम दिखाया है तो मैं इस फिगर को सत्तर परसेंट मानता, चालीस परसेंट से कम दिखाया है तो मैं इस फिगर को चालीस परसेंट मानता। अब ये क्वेश्चन कह रहा है कि अंडर वैल्यूड बाई टेन परसेंट, दस परसेंट से कम दिखा रखा है, तो मैं इसे नब्बे परसेंट मानूंगा इंटू हंड्रेड। अगर ये नब्बे परसेंट है तो हंड्रेड परसेंट कितना होगा, बीस हज़ार। यानी कि असली वैल्यू थी बीस हज़ार, तुमने दिखाया हुआ है अट्ठारह हज़ार, दो हज़ार कम दिखा रखा है। नाइन्टी नाइन परसेंट बच्चे करते क्या हैं, स्टॉक सर कम दिखा रखा है तो बढ़ा दो, तो वह करते हैं इसी अट्ठारह हज़ार का दस परसेंट कैलकुलेट कर लेते, जो कि गलत है। अगर आप अट्ठारह हज़ार में से दस परसेंट घटाओगे, ऐड करोगे, तो फिर वो फिगर सही नहीं बैठेगी, यहाँ सही बैठेगा। असली वैल्यू कितनी है देखो, बीस हज़ार, दस परसेंट निकालो बीस हज़ार का दो हज़ार, तो यानी कि अट्ठारह। आपने दस परसेंट कम दिखा रखा है, मतलब अट्ठारह दिखा रखा है, असली वैल्यू बीस है। अब देखो सही बात ना, बीस हज़ार का दस परसेंट दो हज़ार, घटाया तो कितना आया अठारह हज़ार, यानी कि असली वैल्यू बीस है, आपने अट्ठारह दिखा रखा है, कम दिखा रखा है दस परसेंट से, बढ़ा दो स्टॉक को, यहाँ आ जाएगा बाई साइड, बाई स्टॉक दो हज़ार, बैलेंस शीट में आएगा बीस हज़ार और यहाँ पे आएगा दो हज़ार, यानी दो हज़ार से स्टॉक कम दिखा रखा था, आपने बढ़ा दिया। उसी तरीके से अगला, one third of machinery is taken by B, बहुत अच्छा पॉइंट है और ध्यान से अच्छे से समझो क्या है।
One third of machinery is taken by B for तीस हज़ार। बी ने ले लिया मशीन को तीस हज़ार में और balance is revalue at fifty seven thousand six hundred, book value machine seventy two thousand. Machine थी कितने की? सेवेंटी टू। इसका वन थर्ड बताओ कितना आएगा। इसको तीन से डिवाइड, चौबीस आएगा, <clears throat> चेक करो। इसको तीन से डिवाइड दो, इसको तीन से डिवाइड देके तो कितना आ रहा है, ट्वेंटी फोर आना चाहिए, डिवाइड दो, सेवेंटी टू थाउजेंड ये। तो इसे किसने ले लिया, तो बचा कितना, अगर वन थर्ड हटा दोगे तो ये आएगा फोर्टी एट थाउजेंड, ठीक है। तो one third of machinery is taken by B for तीस हज़ार, इसे बी ने ले लिया कितने में, तीस हज़ार में, ठीक है। और बैलेंस सत्तावन छः सौ की वैल्यूएशन हो गई। तो एक मुझे बात बताओ, सुनो मेरी बात, चौबीस हज़ार की चीज़ को अगर कोई तीस हज़ार में ले लेता है तो छः हज़ार का क्या हो गया क्लास, फ़ायदा हो गया, ठीक है। तो बाई मशीनरी कितना है, छः हज़ार, और किसने ले लिया है, बी ने। बाई मशीनरी बी ने कितने में ले लिया, छः हज़ार का ज़्यादा में ले लिया, थी वो चौबीस की, लिया कितने में, तीस में, तो छः हज़ार रुपये फालतू। और बैलेंस मशीन की वैल्यू सत्तावन छः सौ हो गई, था वो अड़तालीस का जो बैलेंस था, चौबीस में से सेवेंटी टू में से ट्वेंटी फोर तो वो ले गया, छोड़ो उसकी वैल्यू चाहे एक रुपये में ले, चाहे दस रुपये में ले, चाहे चौबीस हज़ार में ले, चाहे तीस हज़ार, तो अगर कम में लिया तो घाटा, ज़्यादा में लिया तो फ़ायदा है कि नहीं। लेकिन ये जो बचा वो फोर्टी एट थाउजेंड की चीज़ है, फोर्टी एट थाउजेंड की चीज़ को कोई फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में ले रहा है तो नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का ये भी फ़ायदा हो गया। ये सेल किया है कैश में और ये क्या है क्लास आपका बी लेके जा रहा है। आपने ब्रैकेट में और डिटेल दिखा दिया कि भाई ये फोर्टी एट हंड्रेड का था, फिफ्टी सेवन थाउजेंड सिक्स हंड्रेड में आपने बेच दिया, तो आपको नाइन्टी सिक्स हंड्रेड का क्या हो गया क्लास, फ़ायदा हो गया, ठीक है। ये पॉइंट अच्छा था, ये हो गया। Value of furniture is to brought up to एक सौ बीस परसेंट, कोई चीज़ एक सौ बीस परसेंट बढ़ जाए तो कुल मिला के वो बीस परसेंट से ज़्यादा बढ़ा है, ऐसा नहीं कि एक सौ बीस परसेंट बढ़ गया है। वैल्यूड एट, ठीक है, value up of one twenty of its value, तो इसका वन ट्वेंटी परसेंट अगर आप निकालोगे ना, पचास, आप कॉपी में करके देख लो, पचास हज़ार का वन ट्वेंटी परसेंट कितना होता है, साठ हज़ार। तो पचास हज़ार की चीज़ बढ़कर साठ हज़ार हो गई तो दस हज़ार रुपये फर्नीचर की वैल्यू बढ़ गई, ठीक है, ten thousand by furniture, by furniture ten thousand, मतलब कुल मिला के ट्वेंटी परसेंट से एक्स्ट्रा हो गई, okay. Stock found over value, जैसे ऊपर था कम, स्टॉक फाउंड अंडर वैल्यू कम दिखा रखा है, उसी तरीके से लिखा हुआ है class stock found over value, stock ज़्यादा पाया गया ट्वेंटी परसेंट से, तो ये वैल्यू जो है ना थर्टी सिक्स थाउजेंड वो ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है।
दस परसेंट कम था सौ का नब्बे हो गया, बीस परसेंट ज़्यादा है तो सौ का एक सौ बीस, ये एक सौ बीस परसेंट है, इंटू हंड्रेड करोगे तो असली वैल्यू निकल के आएगी थर्टी थाउजेंड, यानी कि असली वैल्यू थर्टी थाउजेंड है, आपने ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा दिखा दिया है, थर्टी थाउजेंड का ट्वेंटी परसेंट है सिक्स थाउजेंड, तभी आपने यहाँ पे थर्टी सिक्स दिखाया है। देख रहे हो मेरी कैलकुलेशन, असली वैल्यू तीस थी, ट्वेंटी परसेंट यानी छः हज़ार, ज़्यादा दिखा दिया छत्तीस, तो असली वैल्यू छत्तीस हज़ार हो गई। तो छः हज़ार से आपने स्टॉक को ज़्यादा दिखा रखा है तो कम कर दो, टू स्टॉक कितने से, छः हज़ार से। आपने दिखा कितना रखा है क्लास थर्टी सिक्स थाउजेंड, जो कि ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा है। अब कई बच्चे इसका ट्वेंटी परसेंट निकाल देंगे जो कि बिल्कुल गलत है, समझ रहे हो, इसका ट्वेंटी परसेंट निकालोगे तो ये बिल्कुल गलत है, आंसर थर्टी आएगा। थर्टी का ट्वेंटी परसेंट निकालना है आपको, जो कि छः हज़ार है, और बढ़कर छत्तीस दिखा रखा है तो मैं छः ही कम करना है, ज़्यादा दिखा रखा है कम कर दो, कम दिखा रखा है ज़्यादा कर दो। तो वहाँ पर ज़्यादा दिखा रखा था आपने क्या कर दिया कम, और पहले जो स्टॉक था कम दिखा रखा था वो आपने ज़्यादा कर दिया, ठीक है। दो नाम दे दो, stock one stock two, and that's it, खत्म, और तो कोई पॉइंट है ही नहीं। अब आप इसकी कर लो टोटलिंग, ठीक है, अब आप इसकी टोटलिंग कर लो और गेन और लॉस जो भी है वो कैलकुलेट कर लो कि गेन है या लॉस है, बस इतने ही पॉइंट्स थे। तो ये है thirty thousand, two thousand, two six ninety six hundred और टेन थाउजेंड, ये आगे fifty nine thousand six hundred, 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 forty one hundred का लॉस आ गया, बिकॉज ये साइड बड़ी है। अगर आप देखो दस छः सौ प्लस पच्चीस सौ प्लस बीस प्लस चौबीस प्लस छः सौ प्लस छः हज़ार, sixty three thousand seven hundred minus करोगे आप ये सारी चीज़ों को तो इतना आ रहा है। इसको लिखोगे by revaluation loss transfer to capital account of A और बी, और ये रेशियो थी three ratio two, three by five और टू बाई फाइव, ठीक है। लो ये हो गया क्लास हमारा क्वेश्चन खत्म। अब, अब ये तुम चाहो तो रफ में बना सकते हो, अगर किसी क्वेश्चन में कहता है कि एंट्री पास करो, इसे रफ में बना लो ऐसी बस। फिर रफ में बनाने के बाद अब आपको एक एक करके सारी एंट्री पास करनी है, डेबिट साइड की सारी एंट्री, क्रेडिट साइड की सारी एंट्री और गेन और लॉस की। नरेशन में लिख देना बीइंग असेट एंड लायबिलिटी रीवैल्यू, और लॉस होगा being revaluation loss debited to partners capital account, और गेन होता तो credited to partners capital account. Gain में पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट क्रेडिट होता है, लॉस में पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट डेबिट होता है, ठीक है। तो चलते हैं इसकी एक करके सारी एंट्री करते हैं। सबसे पहले इधर साइड की एंट्री टू मशीन टू आप एंट्री करोगे, revaluation account debit, revaluation account debit to machinery, outstanding bill of repair, PFDD furniture computer, furniture. आप अपने आप करते चलो ना, ऐसा नहीं कि सिर्फ मेरे से देख के नोट करो, अपने आप करते चलो। To A to stock, stock था छः हज़ार, six hundred, twenty four thousand, twenty thousand, P F D D था पच्चीस सौ, छः सौ और दस हज़ार। टोटल आ रहा है sixty three thousand seven hundred, sixty three thousand. ये डेबिट साइड के सारा आइटम की एंट्री हो गई, पहली एंट्री। दूसरी एंट्री क्रेडिट साइड के सारा आइटम की एंट्री लिखोगे, building insurance stock machine, building account debit, prepaid insurance account debit. Prepaid insurance asset है, कोई भी प्रीपेड एक्सपेंस होता है ना वो असेट है। उसके बाद stock account debit, building insurance stock machine, machine furniture, machinery account debit, machinery account debit, दो बार मशीनरी है, एक कुछ को बेचा है कुछ को ए ले गया है। उसके बाद फर्नीचर, मशीन के बाद फर्नीचर दस हज़ार, टेन थाउजेंड, और मशीन था नहीं building thirty two two six ninety six hundred, thirty two two six ninety six hundred, ठीक है, thirty two two six ninety six, ठीक है, फोर्टी वन हंड्रेड का आपका गेन आ गया, उसकी एंट्री पास करेंगे। फिलहाल यहाँ लिखो टू Revaluation Account. अब टोटलिंग करो कितना आ रहा है, thirty thousand, two two four thousand, six thousand, यार fifty nine thousand six hundred. Okay, अब आखिरी एंट्री जो होगी गेन और लॉस की, क्योंकि वो लॉस है तो लॉस में पार्टनर्स का कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा, A's capital account debit, B's capital account debit, to revaluation account forty one hundred, और डिस्ट्रीब्यूट हुआ था two four six zero, two four six zero, one six four zero, ठीक है, two four six zero, one six four zero, it's forty one hundred. Being revaluation gain debited to partners capital account, ये हो गया रिवैल्यूएशन। अब इस क्लास के बाद हम लोग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट पढ़ेंगे, बैलेंस शीट पढ़ेंगे और एक एक करके फुल फ्लेज क्वेश्चन देखेंगे जो छः छः नंबर के क्वेश्चन आते हैं।
तो आपको अगर Revaluation Account क्लियर नहीं है तो चेंज इन पीएसआर में दिक्कत आएगी, एडमिशन में दिक्कत आएगी, रिटायरमेंट में दिक्कत आएगी, डेथ में दिक्कत आएगी। तो Revaluation Account को बहुत अच्छे से एट एनी कॉस्ट तुमको सीख ही लेना है। अभी हम बहुत क्वेश्चंस और करेंगे, हजारों पॉइंट्स हम लोग डिस्कस करेंगे आगे चल के। और बिफोर एग्जाम में सबका कोलाज बना के, मुझे पता है बिफोर एग्जाम तो मैं रिवीजन कैसे कराना है, so don't worry about it, अच्छे सारा रिवीजन हो जाएगा, चिंता नहीं करो। यहाँ तक अच्छे से पढ़ के समझ के आना। मेरी बुक में जितने भी सवाल हैं वो जरूर बनाना, बुक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से ले लो। इस योद्धा बैच में ए टू जेड सब कुछ कवर करें क्लास, आप सब कुछ ए टू जेड, कुछ भी नहीं बचेगा। बस आप बुक ले लो, क्वेश्चन बनाते रहो, यहाँ जो क्वेश्चन बना रहा हूँ ये बनाते रहो। इसके क्लास नोट्स आपको SPCC app पे फ्री स्टडी मटेरियल के अंदर मिल जाएगा अकाउंट्स के फोल्डर में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ओके, यहाँ तक अच्छे से कर लेना, तो एक एक करके सब कुछ अच्छे से करके आना और मुझे बताना जरूर कमेंट सेक्शन में कोई दिक्कत कोई परेशानी हो तो। मेरी तबीयत थोड़ी सही नहीं थी, अभी भी गला बहुत ही ख़राब है, बहुत सीवियर कंडीशन हो गई मेरे गले की, जिसकी वजह से वीडियो ज़्यादा बना नहीं पा रहा हूँ, तो वॉइस थोड़ी लो है, माफ़ करना उसके लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो प्लीज़ कर लो, वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कोई दिक्कत परेशानी हो तो कॉमेंट में बताना, ठीक है। ठीक है, बाय बाय।